Hi everyone, good evening to all of you, hopefully सभी लोग अच्छे होंगे, जैसा कि आप लोगों को पता है कि gate के exam में, gate 2025 के exam में बहुत ही limited time बचा हुआ है, तीन महिने के आसपास time बचा हुआ है, अब इसमें एक एक दिन बहुत important है, आप लोग अपने side से तो मेनत करी रहे होगे, उसमें से मैं just आप लोग crash course हम लोग launch कर रहे हैं, सभी लोग इस series को continuously follow करेंगे, regular रहेंगे, इस series के बारे में मैं थोड़ा सा आप लोगों को बता देता हूँ, जो ये mass transfer operation की हम लोग series launch कर रहे हैं, इस series में complete mass transfer operation आप लोगों को cover करवाए जाएगा, don't worry, इस series में आप लोगों के questions भी करवाए जाए 11 chapter है, 11 chapter के 11 chapter ही आप लोगों को complete करवाए जाएगे, diffusion से हम लोग start करेंगे और membrane separation जो additional topic था, बहाँ पे जाके हम लोग end करेंगे, हर एक chapter, हर एक चीज बहुत ही proper तरीके से आप लोगों करवाए जाएगी, बस condition ही रहेगी कि हम लोग बड़े-बड़े derivations को skip करेंगे, point wise सार 25 लिखने वाला है, और mass transfer जैसे scoring subject को तो आप लोगों को complete करना ही है, limited time पर हम लोग करने वाले हैं, आप लोगों को मैंने बता दिया है, इसी time पर 7 बजे बटा ये daily class आप लोगों की रहेगी, बस condition ही रहेगी कि आप लोग daily बटा live attend करेंगे, तभी ये बीच के lectures आप लोग ही करना है, daily basis पर आप 7 बजे आजाओ, फिरी ओके बैठ जाओ, डेर घंटे का lecture चलेगा, 90 मिनट का every session रहने वाला है, complete यहाँ पर लोगों का course करवाए जाएगा, don't worry about that, बस आपको क्या काम करना है, अपने side से 100% effort डालना है, और daily basis पर आपको live class ही करनी है, तभी आप complete कर प कुछ भी हो जाए, डेर घंटे आपको बैठना है, भले ही सेसर में 5 बच्चे क्यों ना देखें, 10 बच्चे क्यों ना देखें, लेकिन आपको डटके बैठना है, क्योंकि content में कमी नहीं होगी, strength में आप लोगों की कमी हो सकती है, लेकिन content उसी energy के साथ मिलेगा, जब तक यह बिटा आप लोगों का subject end नहीं हो जाता है, तो इस subject को proper तरीके से आपे हम लोग continue करेंगे, बस 2-3 important बाते हैं, बो आप लोग सुलो, बिटा कुछ चीजें हैं, बो यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दीता हूँ, यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे, gate 2025 के लि तो यह crash course आपको plus से करने हैं, सारे subject करने हैं, तो unacademy offer अभी आप लोगों को provide कर रहा है, 5999 में, जहाँ पे 3 plus 1 मन्त का आप लोगों को extension लिल रहा है, आप referral code यूज कर लेंगे MR100, और इस code को यूज करते हुए, आप लोग बेटा unacademy plus या icon कुछ भी आपको join करना है, 14,999, जिन वच्चों का target लंबा है, 2026, वो लोग बेटा 15 मेने का course लेकर अपनी preparation को start कर सकते हैं, referral code डाल देंगे MR100, ठीक है, इस referral code को डालते ही, आप लोग बेटा course को join कर पाएंगे, और जैसे ही आप course को join करते हो, मेरे से एक बार discuss कर लेंगे, यहाँ पे comment box में आपका telegram group का link दे रखा है, इस telegram group को join कर लेंगे, और मेरे से आप लोग बात करके ही आगे continue करेंगे, referral code यहाँ पे देखो पड़ा हुआ है MR100, सारे features आप लोगों को मिल जाएंगे, जैसे ही आप लोग इस code को use करते हैं, तो आप मेरा guidance ले पाते हैं, ओके ले सकते हैं, आप लोगों MR100 and Unacademy Plus आप लोग जोईन करो, और यहाँ से आपको कोई भी दिक्कत रह दी है, तो मेरे से आप लोग बात करके, आप लोग आगे अपना plan को भी ready कर सकते हैं, उसके according आप लोग चीज़ों को follow कर सकते हैं, फिलाल यहाँ पे हम लोग crash course की बात करना है, यहाँ पे हम लोग crash course के बारे में series करने जा रहे हैं, तो इस series को आप लोग सभी लोग follow करेंगे proper तरीके से, ठीक है, चलो फिर हम लोग unit 1 से start करेंगे और continuously हम लोग इसको आगे तक ले कर जाएंगे, ठीक है, end तक आप लोगों को देखना है, regular रहना है, बने रहना है, डटे रहना है, और box में डाल देंगे, ready now, यहां से start करते हैं absorption, बैतरीन तरीके से start करेंगे, conceptual बात करेंगे, come time पे complete एक revision का हम लोग यहां से package उठाएंगे, ठीक है, absorption एक ऐसा chapter है, जो gate के हर year, हर year लगवग आपका एक question पूछा जाएगा, sometimes आपके दो question भी पूछ लिए जाते हैं, देखो, absorption ह हो गया, distillation हो गया, diffusion हो गया, यहां से सवाल fix होता है, और mass transfer तो इतना scoring subject होता है, लगवग हर chapter से सवाल पूछा जाता है, अब मैं आप से बोल दूँ कि यह ड्राइंग से नहीं आएगा, नहीं, ड्राइंग से भी सवाल आता है, इस वार भी ड्राइंग से आया है सवाल, ड सारे लोग सुने रहे हेच रहो में heading डालेंगे सारे लोग absption, टॉप सेक्शन में सारे लोग copy में heading डालेंगे absption, टॉप सेक्शन में मस तरीके से डाल दो 2-3 color का pen use करो, ठीक है, 2-3 color का आप लोग pen use कर सकते हैं, क्योंकि यहां पे थोड़े figures बनेंगे, operating lines बनेंगी, equilibrium curve बन चला, बहुत बढ़ी है, तो absorption होता क्या है, सबसे पहले मैं बात करूँगा, liquid gas mass transfer, absorption पर बात में आएंगे, पहले मैं बात करूँगा, आपने अभी तक आपने diffusion में देखा था, वो था gas gas mass transfer, आपने देखा था liquid liquid mass transfer, इसको क्या बोलती थे, आप diffusion बोलती थे, ठीक है, diffusion का हो सकता है, gas gas mass transfer, ठीक है, gas liquid mass transfer, gas liquid mass transfer, okay, gas liquid, liquid solid mass transfer, liquid liquid mass transfer, इस type के आपने mass transfer, आपने देखने को देखने को बले, gas gas mass transfer को आप लोग एक नाम diffusion भी दे देते हो, क्या देते हो, diffusion, diffusion, ठीक है, का नाम दे देते हो, diffusion नाम दे देते हो, gas liquid में दो category, gas liquid में अगेन आपकी दो category होगी, बहुत द्यान से समझेगे, gas liquid में दो category, in case आपका solute जो है, solute है, gas से liquid में transfer हो रहा है, उसको क्या बोलेंगे, सारे लोग comment box में बता देंगे इनकेस हमारा जो solute है gas से liquid में transfer हो रहा है उसको क्या बोलेंगे that is the absorption that is the absorption इसको बोलते है sir absorption बलुकुल basic से हम लोग चल रहा है बलुकुल basic से चलेंगे इसको बोलते है sir absorption सर, gas liquid में एक dużo lotta ony braucht कि जो solute है वो liquid से gas में भी transfer हो सकता है उसको क्या बोलते है उसको क्या बोलते है जब अपना solute है liquid पेज से gas पेज में transfer होता है उसको हम लोग बोलते है stripping उसको हम लोग बोलते है stripping, right? उसका नाम जो होता है that is the stripping, right? तो हमारा जो gas, gas mass transfer उसको हम लोग diffusion बोलते हैं liquid gas में दो case, solute अपना gas से liquid में जा रहा है उसको बोलेंगे absorption जो की आज हम लोग पढ़ेंगे liquid से अपना gas में जा रहा है उसको stripping बोलेंगे जो की आज हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है जी liquid solid, इसको बोलते हैं leaching इसको बोलते हैं leaching इसको बोलते हैं leaching ठीक है, यह आपका liquid solid mass transfer हो रहा है तो उसका नाम आएगा leaching ठीक है, मैं बात करूँगा liquid liquid mass transfer की इसको बोलते हैं extraction इसको बोलते हैं extraction इसको बोलते हैं extraction इसको बोलते हैं extraction ठीक है इसको बोलते हैं extraction तो इस type का आप लोग basically mass transfer देखने को मिलेगा येस आप liquid और gas लिक्वड गैस गैस लिक्वड ही हो गया आप जो अप्शन एक और होता है solid gas अभी आपने कहीं पर solid gas नहीं लिखा है एक और लिख लो solid gas mass transfer solid gas mass transfer इसको क्या बोलते हैं इनके solid gas कहीं पर mass transfer हो रहा हूँ इस type के mass transfer को क्या बोलते हैं drying इसको क्या बोलते हैं drying drying इसको क्या बोलते हैं drying ओके जहां पर solid और gas ठीक है gaseous molecule है solid के उस surface पर आपके आ रहे हैं ठीक है या solid से solid से आपके किस में जा रहे हैं ठीक है आपके जा रहे है gas के form में drying ठीक है एक और mass transfer होता है solid gas mass transfer को drying भी बोलते हैं और एक होता है adsorption adsorption भी इसी में आ जाएगा एक और mass transfer होता है solid solid mass transfer solid solid mass transfer जो की हम लोग नहीं पढ़ते हैं क्यों नहीं पढ़ते हैं सर, region क्या है, region क्या है, region क्या है हम सर, solid mass transfer क्यों नहीं पढ़ते हैं, हम लोग यह क्यों नहीं पढ़ते हैं, हम सर, solid mass transfer क्यों नहीं पढ़ते हैं, बताओ, solid mass transfer इस वजे से नहीं पढ़ते हैं, क्योंकि जो solid molecule होता है, उसका diffusion बहुत negligible होता है, ठीक है, उसका joh diffusion होता है वो बहुत negligible होता है तो इस वज़े से हम लोग क्या added solid solid कर भी आपने mass transfer देखने को नहीं मिलेramento फूर टार्ट की हो झीओ ठाल Meansुआष मस doesn时间 होता है तो solid उसका जो most transfer होता है वो mass transfer teu negligible mass transfer होता है इस वजए से किसी भी किप्टर में आप mycnical operation की help से उसको mix कर सकते हो, ठीक है आपने मालो एक solid लिया, आपने आटा लिया और आपने क्या लिया, सुगर के particle लिये, ठीक है mixing करके आपने क्या कर दिया, mix कर दिया, तो this is not mass transfer, यह क्या होगी, एक्चली mixing होगी, solid mixing होगी, जो की mechanical operation के अंदर आ जाएगा, जो की mechanical operation के अंदर आ जाएगा, ठीक है, तो वहाँ पर mechanical force की help से हम लोग बात कर रहे होंगे, तो यहाँ पर जो category आएगी, वो आएगी, gas liquid mass transfer, इसको हम लोग बोलेंगे, क्या absorption, यहाँ पर जो gas liquid mass transfer, इसकी हम बात कर होगी, sir absorption समझ में आ गया, ठीक है, heading डालेंगे सारे लोग यहाँ से, overview and operational concepts, ठीक है, heading डालेंगे सारे लोग overview and operational concepts, एक slide में हम लोग समझेंगे बात, overview and operational concepts, ठीक है, overview देखेंगे absorption का, और operation कैसे करेंगे, उसकी बात हम लोग एक ही slide में समझेंगे, क्यूंकि हम लोग revision कर रहे पर्टिकुलर चीजों में तो उसको रिवीजन के तौर से ही हम लोग देखेंगे उसी अंदाज में हम लोग को घ्री को कबड़ करने वाले हैं यहां पर ठीक है कि अपना वह एना की चीज कि सांप भी मर जाया और लाठी भी ना किलो और रिवीजन भी हो जाए तो उस अंदाज में अपनको रिवीजन करना है ओके चला एडिंग डालनें के सारा लोग ओवर्विव एंड ओपरेशनल कॉंसेप्ट ओवर्विव एंड हाँ हाँ बलुकुल आराम से सॉट नोट्स बनाओ आप ठीक है मिनी नोट्स बनाओ आराम से बनाओ बस नाम नहीं दिया गया है सॉट नोट का एक्चली है तो वो सॉट नोटी सिंपल एक कॉलम बना लेते हैं इसके फ्लैस बैक में न जाते हुए सीधे सीधे मोटी मोटी सर बात करते हैं यह अपने पास एक absorption कॉलम है थोड़ा बहुत स्पेस रहता है सुरुआत में थोड़ा थोड़ा स्पेस रहता है उपर नीचे जब भी कॉलम रहता है आप liquid को अच्छी तरीके से इसमें डाल पाओ ठीक है और गैस को भी अच्छी तरीके से इस तरीके से हम लोग hem design करते हैं absorption column सब्सक्राइब इस तरीके से hem log design करते है आप contribution column ہम लोग gas कहा से देते है bottom से हम लोग gas कहा से देते है bottom से यह यहाँ से अपनी gas in होगी gas in बहुत द्यान से बात को समझ लेना gas यहाँ से अपनी out होगी always gas हमेशा bottom से जाएगी गैस अमेशा कहां से जाएगी bottom से, गैस out होगी अमेशा top से, यह fix है, गैस out, यह fix है, अब देखो जो, यह होता है अपना feed, इसको उम बोलेंगे अपनी feed, सम्टाइम्स इसको feed बोलेंगे, सम्टाइम्स और भी चीजों को feed बोलेंगे, इस solvent भी हो सकता है, gas to liquid side gas to liquid side इधर अपना gas है और इधर क्या है liquid है तो जो molecule जो अपना solid जो transfer हो रहा होगा वो gas से liquid side में अपना transfer हो रहा होगा gas से liquid side में transfer हो रहा होगा अब sir solvent डालने के तरीके solvent डालने के दो तरीके हैं या तो आप bottom से भी डाल सकते हैं उसको उमलोग बोलेंगे counter current operation. तो जब भी हम इसको कहां से डालेंगे ? तो इस अपना आ रहा है, solvent. यहां से अपना आ रहा है solvent in. solvent in ठीक है और यहां से अपना हो जाएगा solvent out solvent out बहुत ध्यान से इसी को तुमने समझ लिया ना तो काम हो जाएगा आपका इसमें थोड़ा time देना है इसके बाद बहुत आप रफ्तार पकड़ लोगे इसी में थोड़ा सा आपको time देना है बहुत ध्यान से सारे लोग समझ लेंगे gas in, gas out solvent in, solvent out इस operation को बोलते है counter current मतलब समझ लो सारे बच्चे नहीं हो आप लोग engineer हो इतना तो जानते हो कोई भी flow same direction में होता है उसको अम बोलते है co current ठीक है कोई भी flow आपका opposite direction में होता है इसको हम लोग बोलते है counter as you know that ठीक इसको बोलते है counter यह बात सारे बच्चों को पता है जब भी दो stream opposite direction में यह देखो इस side में आ रही है और इधर आ रहा है यह क्या है counter current operation जब भी same direction में आता है या तो parallel या तो या तो अपना co current यह सारे बच्चों को बात पता है तो इस पर मैं ज़्यादा focus नहीं कर रहा हूँ यह सब कुछ आपको आता है ठीक है यह सारा कुछ आपाता है ठीक है you are master now अभी आप लोग हमको पढ़ा सकते हो आपको खड़ा कर दिया जाए आओ sir आपको हम पढ़ा रहे है ठीक है चलो बहुत बच्चे बहुत बड़ा अब सुनना मेरी बात बहुत ध्यान से बात सुनना कुछ यहाँ पर तर्म है जो की पूरे absorption में बैटिंग करेंगी कुछ खास बाते हैं उन पर सारा लोग ध्यान देना है कुछ खास बाते हैं खास बाते क्या क्या है कि जो यहाँ पर जो टूल्स यूज करेंगे to understanding the operating lines to determine the equilibrium curve ठीक है to calculation of the height of the column तो कुछ टूल्स हैं उनकी हम लोग यहाँ पर बात करने वाले है टूल्स क्या क्या है यहाँ पर जो हम टूल्स यूज करेंगे capital G capital GS small y ठीक है और capital Y इस section को हम नाम देंगे 1 और इस section को नाम देंगे 2 तो जितने भी compositions bottom में होगी जितनी भी compositions bottom में होगी हर किसी का नाम हो जाएगा 1 इसका capital Y1 यह small y1 और यहाँ पर capital G1 ठीक है जी अब ही मैं नाम बता दूँगा अब इनका मतलब सारा लोग समझ लो होने वाला क्या है capital G1 क्या है it is the total gas flow rate it is the total gas flow rate GS क्या है कि अपना जो gas है इसमें 2 चीजे होगी एक अपना क्या होगा solute solute ठीक है solute C और A carrier ठीक है मैं बोलूँ A plus C है A plus C का mixture है तो solute भी होगा और अपना carrier भी होगा ठीक है जिसके साथ अपना solute आ रहा होगा तो total carrier plus solute को total मिला के जो flow rate होगा वो होगा capital G वो होगा आपका capital G ठीक है GS क्या है solute free basis पर flow rate है यह क्या है solute को अटा दो it is a simple mole fraction यह क्या है capital Y1 क्या है यह mole ratio है moles of the C upon moles of the A very nice बहुत बढ़िया capital Y1 क्या है mole ratio है तो capital Y1 है वो क्या है moles of moles of C upon moles of A ठीक है तो यह solute का moles upon carrier का mole यह है mole ratio small Y1 क्या है small Y1 is the mole fraction mole fraction का मतलब moles of C moles of C upon moles of A plus C A plus C यह है अपना small Y1 इन केस मैं इन दोनों के relation की बात करूँ कि सर small Y1 और capital Y1 में क्या relation होता है तो आप लोगों को पता होना चाहिए जो capital Y1 होता है वो होता है small Y1 upon 1 minus का small Y1 यह relation होता है यह सारी बात है आप लोग कॉपी में मस तरीके से write down करते चले जाओ यह होता है relation मैं बात करूँ कि small Y1 और capital Y1 में relation फिर क्या होता है तो capital Y1 होता है small Y1 upon 1 minus small Y1 yes small Y1 यहाँ पे कुछ और होगा यहाँ पे कुछ और होगा क्यूंकि जो सिर्फ transfer अपना solute का हो रहा होगा सिर्फ अपना transfer solute का हो रहा होगा A carrier है उसका transfer नहीं हो रहा होगा ठीक है A जो carrier है उसका transfer नहीं हो रहा होगा ओके तो यहाँ पे जो A है उसी का आपका flow rate है क्या Gs वो की system में चेंज नहीं हो रहा होगा, तो यहां पर भी gs होगा, और यहां पर भी gs होगा, इस बात को सारे लोग केर करेंगे, ठीक है जी, आपका small y1, capital y1, यह सब कुछ चेंज हो रहा होगा, यह पूरा-पूरा हो जाएगा, उसी का flow rate है gs, तो gs की value पूरे system में कभी भी change नहीं यहां पर कुछ और होगा, क्यूंकि लगातार transfer हो रहा होगा, लगातार मामला इधर की और आरा होगा, तो small y1 कुछ और होगा, क्यूंकि amount of c, यहां पर कुछ और होगा, यहां पर c, तो it will change but gs will not change, इतना मामला सर सेट है, इधर आ जाओ अब लिकुड में, similarly लिकुड में भी, लिकुड में भी यहाँ पर जो टर्म होगा, यह देखो 2 है पूरसन, यह 2 है तो इसका मतलब L2 होगा, Ls होगा, ठीक है, Ls होगा, यहाँ पर क्या होगा, X2 होगा, और Small X2 होगा, similarly, X2 क्या जर्नल क्या होगा, कि जो solvent होगा, वो solute free basis पर होगा, मतलब solute नहीं होगा, in gate exam, होगा, तो हम use कर लेंगे, तो use कर लेंगे, तो कैसे use कर लेंगे, जो आपका capital X2 होगा, वो आपका small X2 upon 1 minus small X2, it is the mole fraction of the solute, it is the mole fraction of the solute, similarly, यहाँ पे आपका capital X1 होगा, और यहाँ पे आपका small X1 इनके solvent pure है, if, note करके बाद लिखेंगे सारे लोग, note करके बाद, if, solvent आपका क्या है pure है, solvent कैसा है pure है, तो सारे लोगों का comment section में आ जाना चाहिए, answer, what is the value of X2, capital X2 and small X2, please tell me, in case अपना solvent pure है बाबा, तो अपना small X2 की value कितनी होगी, और capital X2 की value कितनी होगी, जल्दी से, solvent pure है, solvent pure है, इसका मतलब, यह fraction है कि इसका solute का, कि भया, जो मामला जो C है, वो कुछ तो solvent में present तो नहीं है, मामला जो C है, वो कुछ present तो नहीं है, अब जाईर सी बात है, इनके इस present हुआ, तो तुम separation कैसे कर पाऊगे, है ना, पता चला तुम इसी को तो इसमें dissolve करोगे, वो उसमें फिर है, फिर से इधर आ जाएगा, तो separation तो होगा, नहीं, उल्टा और हो जाएगा, ठीक है, तो जो solvent लेंगे, वो ऐसा लेंगे, जिसमें यह C ना हो, यह C ना हो, ओके, तो यहां पे इनके solvent pure हो गया, तो small x2 भी 0 हो जाएगा, और capital x2 भी आपका 0 हो जाएगा, ठीक है जी, ठीक है, सारी जर्भ मेरे को एक चीज बताओ, सारी लोग एक चीज बताओ मेरे को, यहां पे, आपके चार component है जिस पर आपको focus करना है, यह Capital Y1, Capital Y2, Capital X2, Capital X1 इन चीजों पर ही आपको फोकस कर रहा है यह 4 कंपोनेंट है Capital X1, Capital X2, Capital Y2 और Capital Y1 क्योंकि हम लोग हमेसा किस पर बात करेंगे Capital पर बात करेंगे और GS पर बात करेंगे सारे लोग ज़रा यह मेरे को सोच के बताओ अपना main objective क्या है to increase the value of capital X1 हम चाहते हैं कि अपना ये capital X1 ज्यादा से ज्यादा मिले हम यही तो चाहते है capital X1 अपना ज्यादा से ज्यादा मिले क्योंकि ज्यादा से ज्यादा अपना capital X1 मिलेगा तो absorption के लिए favorable होगा कि नहीं हम क्या चाहते हैं कि absorption ज्यादा से ज्यादा हो तो सबसे जादा value कांस ही होनी जाहिए absorption जादा से जादा हो it means अपना जो solutize the transfer हो इधर transfer हो भाया इधर transfer होगा तो हम चाहते हैं कि अपना ये maximum हो अपना जो main objective रहेगा to increase the value of capital X1 to increase the value of capital X1 to increase the value of capital X1 इस पर अपन को काम करना पड़ेगा क्यों काम करना पड़ेगा क्योंकि हम चाहते हैं कि जो gas का जो molecule है वो liquid में dissolve हो वो liquid में जाए और इधर से मुस्कुराते हुए निकले है हम यही तो चाहते हैं अपना main objective तो यही है भाई तो main objective यह है कि जब भी हम operational concept की बात करेंगे तो operation क्या कैसे करेंगे जाता है कि यह वया value बताओ यही आपको unknown रहता है तो यह देखो सारे लोग यहाँ पर note करके बात समझना आपके सारी चीज़े known हैं यहाँ पर सिर्फ x1 unknown है इस बात को द्यार रखना आपके पास यहाँ पर देखो known क्या क्या है इस बात को note करके लिख लो क्योंकि यह चीज़ें आपको समझ में आ गए तो समझ लो तुमने आदा game change कर दिया यहाँ पर absorption का यहाँ पर known क्या क्या है यह आपको capital Y1 known है यह आपके पास known है capital Y2 भी आपको known है capital Y2 भी आपको known है कैसे known है कि question में बोला जाएगा कि 90% separation चाहिए 95% आपको separation चाहिए जब आपने यह बात बोल दी तो इसका मतलब आपने fix कर दिया है कि कितने percent आपको separation चाहिए यह चीज़ आपने fix कर दी तो 95% आपने fix कर दिया तो भया आपका capital Y2 भी fix हो गया इसका 95% आपको चाहिए तो इसका मतलब 5% यह निकलेगा यह तो fix हो गया यह fix हो गया कि 5% inlet का निकलेगा 95% इदर separate out हो जाएगा यह आपने fix कर दिया यह आपने fix कर दिया तो capital Y2 भी आपको पता है capital Y2 भी आपको पता है known है capital Y2 भी आपको known है एक और जो आप solvent डाल रहे थे इसमें भी आपको पता है कि अपना solute कितना है X2B आपको known है X2B आपको known है Capital X2B आपको known है ठीक है? Capital X2B ये known है इतनी quantities आपको पता रहेंगी इतनी quantities आपको known रहेंगी तिरफ एक ही quantity unknown रहेंगी That is the capital X1 That is the capital X1 ये आपकी unknown रहेंगी ये ही सिर्फ बहरी करेंगी All quantity will be fixed ये सब कैसी है? Fix must तरीके से सारे लोग इस बात को समझो येनिकेस ये बात तुमको समझ में आ गई तो absorption में तुमने 50% समस्या का हल डून लिया ये ही बात नहीं आती है समझ में और इसका connection ये पूरा absorption पढ़ लेते हैं ये नहीं पता चलता है कि बच्चों को की variation का कौन कौन से कौन कौन से vary करेंगी कौन कौन से fix compositions है तो आपका सिर्फ variable एक ही होता है जब भी हम absorption पढ़ते है that is the X1 जब भी आप stripping पढ़ेंगे तो ये जो उपर से capital Y1 निकल रहा था वो variable होगा X1 fix होगा ये fix होगा वो fix होगा जब भी हम stripping की बात करेंगे तो अपना ये capital Y1 ये वाला variable होगा ये amount fix होगा कितने percent आपको चाहिए वो fix होगा ये fix होगा ओके जी तो आपका ये variable होता है तो अब इसका मैं बनाता हूँ आपको graphical representation तो ये था counter current operation सारे लोग heading डालेंगे graphical representation ये जी एस और जीवन कैसे आपको पता लगेगा जैसे देखो मैं आपको बता देता हूँ मालो आपको पास आप differentiate ये कैसे करोगे कि sir GS दिया है या जीवन दिया है ये कैसे differentiate करोगे इसकी language आपको पढ़नी पढ़ेगी सपोज कर लो question में given है given है ऐसे दिया है कि भईया आपके पास benzene आ रहा है और प्लस air का mixture आ रहा है benzene प्लस air का mixture आ रहा है 20 kmol पर आर से सारे लोग जरा मेरे को ये बता दो इनके question में ऐसे बोल दिया जाए फीड आ रही है benzene प्लस air का mixture जिसका flow rate 20 kmol पर आ रहा है सारे लोग जरा सोच के ये बताओ इनके आपका gs ये जीवन है gs है ये जीवन है सारे लोग जरा सोच के बताओ बहुत बढ़िया this is the total gas flow rate this is the total gas flow rate इसमें आपका benzene का भी flow rate include है और air का भी flow rate include है ये आपका gs नहीं है ठीक है ये आपका ठीक है ये आपका gs नहीं है ये आपका gs नहीं है ओके जी अब देखो gs कैसे अफसर निकालेंगी क्योंकि always work on gs आपको हमेशा operation gs पर ही करना पड़ेगा आप g1 पर तो काम ही नहीं कर सकते उसके पीछे भी region है उसके पीछे भी region है कि आप gs पर ही काम क्यों करोगे उसके पीछे भी region है भी मैं बताऊंगा आपको यह आपका हो गया g1 यह है g1 this is not gs अब sir gs कैसे निकालेंगे समस्या इस बात कीई तुम जो gs निकालोगे ना बेटे तुम gs निकालोगे तुम g1 में g1 में ठीक है 20 क्या करोगे g1 में खुसियां लेकर आनी है आपको धीक है g1 में खुसियां कैसे लेकर आओगे कि आपके पास यह है g1 G1 into 1 minus का small y1 यह है आपका Gs this is the year or Gs great, not capital Y यह गलत कर गए इस देज़ाद small y1 small y1 ठीक है? 20 into 1 minus का small y1 तो यह आजाएगा 20 into 1 minus का आप question में given होगा कि भया बेंजीन कितने percent है कि 20% भया बेंजीन है 20% अपनी बेंजीन है अब यह आपको small y1 given है तो यह आजाएगा 0.2 तो आपका Gs होगा ना भाई वो होगा 20 into 20 into बता दो कितना है भाई 0.8 0.8 तो यह एटाओ 8 दूनी 16 16 kmol per R 16 kmol per R 8 kmol per R यह आपका Gs होगया अब आपको जो बैटिंग करनी है ना वो 16 के पिछ पे करनी है इनकेस तुम बैटिंग बैटा 20 की पिछ पे कर गए तो तुम clean bold हो जाओगे अब तुमें जो बैटिंग करनी है इस वाली पिछ पे करनी है जहाँ पे 16 लिखेगा येस सम्टाइम्स दे विल गिव डाइरेक्ट ठीके दे देंगे डाइरेक्ट दे देंगे सम्टाइम्स आपको बहुत आगे तक लिए कर जाएंगी एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ बहुत काम की चाप पड़लो और आप लोग ऐसा ही क्यों कर रहे हो इस बात को भी सारे लोग रीजन समझ के जाओ ठीक है कॉलेज में किसी से पूछ देना कि जीयस पे ही काम क्यों करते हैं इसके पीछे रीजन है कैसे आपका जो जीयस होता है ना बिटे जीयस और इंटू वाई capital वाई को ही यू लेते हो इनकेस तुम इसकी जगई जीयस इंटू small वाई क्यों नहीं ले सकते हो ये फेल कर जाएगा ये क्यों फेल कर जाएगा और GS पर क्यों बात करते हैं, उसके पीसे क्या logic है, एक line में सारे लोग समझेंगे, भाईया GS क्या है, इड़िदा, इड़िदा, GS क्या है, यह किसका flow rate है, carrier का, solute free basis पर, carrier का flow rate है, मतलब flow rate of A, इड़िदा, mols of A, mols of A, mols of A, पर R, यही तो है, मतलब carrier का flow rate है, मतलब solute free basis पर है, mols of A, पर R, मतलब carrier का flow rate है, बल्कुल सार, capital Y क्या है, mols of C, mols of C, upon mols of A, upon mols of A, तो देखो भाईया, mols of A, mols of A, cancel out हो गए, बच्चा क्या, mols of solute, मतलब C, पर R, यही तो transfer हो रहा है, यही तो transfer हो रहा है, पूरे system में, यही तो transfer हो रहा है, mols of C, पर R, that is why you are using Gs into capital Y, इनकेस आप यह यूज कर देंगे, तो फिर आपका mols of C, पर R, निकल की आई ही नहीं सकता है, unit valence ही नहीं होगी, इसमें क्या unit निकल की आएगी, mols of A, mols of A, mols of A, पर R, small y क्या है, यह तो unit less है, mol fraction है, to the unit less, तो mols of A पर R, यह तो change ही नहीं हो रहा है, यह तो transfer ही नहीं हो रहा है, जिसकी तुम बात कर रहे हो, तो इसी बज़े से हम लोग ऐसा कर रहे हैं, this is the region why we are using the Gs and capital Y, बात को लिख लेना कहीं पर, क्यों यूज कर रहे हैं, पर तो पूरा डालते हैं, लेकिन क्यों यूज कर रहे हैं, क्या region है, यह बात को सारे लोग समझो ध्यान से, इनकेस तुमने इन बातों को समाल लिया ना, तो तुम बहुत आगे निकल जाओगे, ठीक है, मास ट्रांसपर कठिन क्यों लग जाती है बच्चों को, यार मास ट्रांसपर कोई इदम से कठिन आईसा नहीं है, कि कठिन वो बोल रहा है, मैं कठिन हूँ, यह चीजे नहीं सीख पाते हैं ना, यह इस तरीके से आपने पढ़ाई नहीं करी है, आपको मैं बता तुम मास ट्रांसपर सब्से तुम्हें इजी लगने लगेगा सब्यक्ट, मास ट्रांसपर के सकठिन होता, तो मैं क्यूं पढ़ाता ही होता, मैं तो सरल चीज पढ़ाता ही ट्रांसपर ऑपरेशन, तो मास ट्रांसपर बहुत इंट्रेस्टिंग चीज है, इसको तुमने एक बार गवर से समझ लो बस, एक बार तुमने समझ लो ना, तुमारे आगे पिच्चर चलने लगेगी, ऐसा वो ही क्यूं रहा है, ऐसा हो क्यूं रहा है, यह तुम्हें जिस दिन दिखने लगेगा, समझ लो चीज़ें, बहुत सैट है, मामला, मामला बहुत सैट है, पूरा connected है एक दम से, ओके जी, चलो सर, इतनी बास सरम को समझ में आगई, बहतरी त concepts, ठीक है, इसकी heading क्या थी, यह operation करने आपने देख लिया है, ठीक है, operation कैसे करते हैं, यह चीज़ आपको आगई समझ में, अब आजाओ graphical representation पर, अब आजाओ भाई साब graphical representation, ग्राफिकल representation, ग्राफिकल representation, अधिन आलेंगे सार लोग graphical representation, इसका graphical representation, ग्राफिकल representation और आगया, अपट कर दिया, इधर आजाओ, graphical representation, ग्राफिकल representation, ग्राफिकल representation, ग्राफिकल representation, ग्राफिकल representation, ठीक है जी, बहुत बढ़या सार, बहुत बढ़या, absorption की सरम बात कर रहे थे absorption की सरम बात कर रहे थे तो absorption का कल आपने equilibrium curve देखा था कुछ इस तरीके से जा रहा था कुछ इस तरीके से जा रहा था ठीक है अब यह बताओ सारे लोग आपका Y1 सबसे ज्यादा होगा आपक manifestly capital Y1 सबसे ज्यादा होगा capital Y1 will be greater than capital Y2 क्योंकि ये feed में था ये feed में था ये कहां पे था outlet पे था दूसरा और आपने क्या देखा था कि जो आपका capital X1 होगा वो जाना था capital X1 जाना था will be greater than capital X2 से ये conditions hold कर रही थी ये condition क्या कर रही थी आपकी hold कर रही थी ठीक है ये condition आपकी hold कर रही थी कि जो bottom में आपका liquid में जो mole fraction था वो ज्याना था जो top में था वो कम था आपका जो gas था उसका bottom में mole fraction ज्याना था outlet में कम था बस इसी चीज को याँ पे represent करना है इसी चीज को याँ पे represent करना है बहुत बढ़ी है सर चलो जी तो टाइल स्ट्रायवाला स्ट्राय। इन्हकोषबूरी थोड़ा आगे बढ़ाओ। इन बाइस आपको थोड़ा आगे बढ़ाओ, एक आपको point मिल गया, ठीक है जी, और एक point आपको और मिल जाएगा इस तरीके से, एक point इधर ही मिलाओ, ज्यादा दूर लेकर जाओ, एक point कुछ इस तरीके से आज़ाओ, इसको मैं कर देता हूँ, एरेच, ठीक है लिए, यह इस तरीके से मैंने क्या कर दिया, इसको दिया मिलाओ, ठीक है, यह आगई आपकी operating line, this is the operating line, यह आगई आपकी operating line, ठीक है, आप कोई मेरे को यह बता सकता है, इसका slope क्या होगा, this is the operating line, this is the operating line, operating line, कोई मेरे को बता सकता है, इसका slope क्या होगा, what is the slope of this operating line, इस operating line का slope क्या होगा, इस operating line का slope क्या होगा, ls upon gs, correct, correct, आप balance लगा देंगे, ठीक है, आप जैसे balance लगाएंगे, देखो कैसे, मैं इदर balance लगा के दिखा देता हूँ, balance आप जैसे लगाएंगे, तो balance जैसे आप column में लगाएंगे, देखना बहुत ज्यांस लिए, यहाँ पर एक घरेलू में column बना लोगया, एक मेरा यह घरेलू type का column बनी गया, absorption column सर, बहुत बढ़या, ठीक है, घरेलू type का absorption column मनी गया, यह इस तरीगे से में बना लिया, और यहां से अपना क्या जा रहा था, capital Y1, और यहां से अपना जा रहा था, capital Y2, और यहां से अपना आ रहा था, capital X2, और यहां से अपना आ रहा था, capital X1, यहां से अपना GS, और यहां पर अपना role play करेगा LS, तो मैं बात करूँगा, GS की, GS की बात करूँगा, capital Y1 जादा होगा capital y2 कम होगा तो capital y1 minus का capital y2 बहुत बढ़ी है sir और इधर क्या होगा ls होगा और ls का मतलब x1 ज्यादा होगा sir x1 ज्यादा होगा और x2 कम होगा इस तरीके से मैं लिखूंगा हमारा slope क्या होता है y2 minus y1 upon x2 minus x1 या y1 minus y2 upon x2 minus x2 तो मेरा जो slope होता है वो क्या होता है y2 minus y1 upon x2 minus x1 मेरा यां से भी negative y यां से भी negative y गा cancel out हो जाएगा तो जो slope आ जाएगा ls upon gs आ जाएगा this will be the your slope by mathematics this is the slope by mathematics ये सब चीज़ें आपको आ रही है तो इसका जो slope होगा जो ये slope होगा बाई जो slope होगा वो होगा ls upon gs और दूसरी important बात ये value कैसी होगी positive होगी ये कैसी होगी positive होगी positive slope आएगा कैसा आएगा positive slope slope भी positive ठीक है जी बहुत बड़े है great correct मामला सेट चाल यहां तक सर अमने बात समझ में हमको आ गई बलुकुल मस तरीके से ठीक है बहुत बड़े है अब देखो सुनो इतना पहले write down कर लो done हो गया लिखते चले आव बनाते चले आव नोट्स देखो हेड़ी नालेंगे सार लोग concept of the gs minimum concept of the gs minimum concept of the gs minimum एड़ी नालेंगे सार लोग concept of the gs minimum क्योंकि बहुत ज्यादा पूछा जाता है concept of the gs minimum concept of gs minimum concept of the gs minimum नहीं concept of the gs minimum भी होता है ls minimum भी होता है आहां तो gs minimum भी तो होता है वो इस्टिपिंग की केस में हो जाएगा क्या lag हो रहा है क्या system? lag हो रहा तो बताओ lag बैसे होना नहीं चीए बहुत important है very very important star बना लो सार लोग बहुत जादा question पूछा जाता है ठीक है? star बना लो इसको हम लोग समझेंगे graph से इसको हम लोग कैसे समझेंगे? graph से समझना है सारे लोग को graph से हम लोग को समझना है भाउत ध्यान से समझेंगे बहुत मजेदार चीज़ है यह ठीक है यह आपका equilibrium curve है ठीक है? यह आपका capital Y2 है ठीक है? आपको पताए कि जो capital Y2 है वो fix है, आपको पताए यह चीज़ capital Y2 क्या है fix है ठीक है? capital Y2 क्या है fix है और यह है आपकी operating line this is the your operating line यह है आपकी क्या operating line कुछ इस तरीगे से है आपकी operating ठीक है? operating line ओके यह वाला आपका जो point है यह क्या है capital Y1 और यह वाला जो point है वो है आपका क्या? capital X2 ओके यह वाला जो point है आपका क्या है capital X1 this is the your capital X2 this is the your capital X1 अब आप चाहते किया हो ज़रा ये बता, what you want, हम चाहते कि सर ये जो X1 है वो maximum हो, हम चाहते किया है, ये निकल रहा था X1, ये अपना maximum हो, तो ये maximum कैसे हो सकता है, यह maximum कैसे हो सकता है यह जो maximum है वो कैसे हो सकता है यह maximum हो सकता है like that way इस तरीके से हो सकता है मैं ऐसी जाओंगा भाया आपने देखा होगा कि आपका जो x है वो आपका बढ़ गया जो आपका x है वो आपका बढ़ गया ठीक है जी आपका देख रहे होगे x1 आपका बढ़ गया कितना maximum बढ़ सकता है? यह जो maximum बढ़ सकता है up to this equilibrium curve, इतना यह maximum बढ़ सकता है to this equilibrium curve तक यह बढ़ सकता है, तो इहां पर जो आपका slope होगा वो आपका maximum होगा या minimum होगा? यह होगा X1 maximum, इतना maximum आपका X1 निकल सकता है, for absorption के case में, otherwise फिर stripping होने लगेगा, otherwise फिर आपका क्या होने लगेगा, stripping होने लगेगा, maximum कितना बढ़ सकता है, X1 maximum यहां तक वो सकता है, अब सारे लोग जड़ा यह बताओ, मेरे को, at this condition, your slope will be maximum और minimum, इस direction में क्या कर रहा है, slope आपका घट रहा है, मैं बोलूँ, इस direction में आपका slope क्या कर रहा है, decrease कर रहा है, decrease कर रहा है, देख रहा होगे, यह क्या कर रहा है, decrease, यहां पर बॉल रखोगे, बहुत तेजी से आएगी, यहां पर बॉल रखोगे, उससे slow आएगी, यहां पर बॉल रखोगे, और slow आएगी, it means slope will decrease, y1 जाना होगा, y1 will be greater than y2, अरे उल्टा लिग गया क्या, यह है y1, यह भी तो fix है, यह y2, कोई दिखकर नहीं, यह point जो है, यह आपके, किसके हैं, top के point है, यह है top, यह है bottom, आप देख रहे होंगे, सारी चीज़ें आपके fix हैं, आपका देखो, y2 fix है, आपका y1 fix है, अभी मैंने आपको बताया था, y1 देखो continue fix है, y2 आपका fix है, यह वाला point हली नहीं रहा है, x2 आपका fix है, सिर्फ एक ही चीज़ यहाँ पर variable है, that is the x1, सिर्फ x1 देखो change हो रही है, यहाँ पर पहुँच again आपका y1 fix है, y2 भी fix है, x2 भी fix है, only and only changing is x1, only and only changing is x1, x1 सिर्फ और सिर्फ आपका change हो रहा है, ठीक है, तो यह क्या जाएगा, अब सुनो मेरी बात, इसका slope क्या था, ls upon gs, यहाँ पर जो मैं बात करूँगा, ls upon gs, यह slope क्या हो जाएगा, minimum slope, यह slope क्या हो जाएगा, minimum slope, very nice ठीक है यह क्या होगा ls upon gs minimum होगा अब इसके minimum होने के दो तरीके इसके जो minimum होने के हैं दो तरीके बताओ क्या क्या हो सकता है इसके जो minimum होने के तरीके दो हैं एक होगा ls minimum हो सकता है और एक condition range हो सकती है कि gs अपना maximum हो जाए इसके slope के minimum होने के दो तरीके, कि अपना LS क्या हो जाए, minimum हो जाए, मतलब उपर numerator वाली value वो कम हो जाए, denominator वाली value आपकी जादा हो जाए, तो GS आपका या तो आप increase करवादो, या तो LS को कम करवादो, तो दो तरीके से slope को minimum किया जा सकता है, बट, बट, on designing purpose, on operational waste, ठीक है, operation waste पर मैं बात करूँगा, कि जो जब भी मैं absorption की बात करता हूँ, तो जो feed का flow rate होता है, उसको fix कर दिया जाता है, जो आपका liquid मतलब, जो solvent का flow rate है, उसको vary करवाते हैं, उसको आप vary करवाते हो, ठीक है, यह आपका क्या होता है, यह fix होता है, यह जो gs होता है, यह fix होता है, ठीक है, gs will not change, अधर भाई, तुम इसको change कर दोगे, तो आपकी quality पर effect आ जाएगा, gs will not change, ls will vary it, gs change नहीं होगा, gs आपने change कर दिया, तो आपका जो x1 है, quality पर effect आ जाएगा, मैंने बोला, ओके, तो इस बज़े से तुम क्या करते हो, ls को कम करोगे, क्योंकि so that आप चाहोगे कि continue आपका x max मिला रहे है, तो आप इस minimum पर operate करोगे, जितना भी कम हो सकता है, लेकिन yes, yes, अब तुम को क्या निकालना है, l optimum, l optimum, क्योंकि यह तो maximum है, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर तो column की infinite height हो जाएगी, height required will be infinite, height required will be infinite at this condition, क्योंकि there is no driving force, ठीक है, अब आपका क्या हो गया, driving force 0 हो गया, ठीक है, तो क्या हो गया आपता, infinite required हो जाएगी height, height required will be here infinite, यहाँ पर height infinite लगेगी, तो यहाँ पर operate नहीं करेंगे, operate करेंगे इस optimum point पर, ठीक है, x1 optimum, यह आप optimum composition पर operate करोगे, तो इसका जो slope होगा, वो ls upon gs क्या हो जाएगा, optimum हो जाएगा, अब सारे लोग बताओ, optimum का slope should be greater than gs minimum, यह तो minimum slope है, तो इसमें कुछ times का मैं multiply कर दूँगा, so that हमारा क्या मिल जाएगा, l optimum मिल जाएगा, तो यहाँ पर एक note करके बात रखो, ठीक है, यहाँ पर note करके बात रखेंगे, ls upon gs, ls upon gs, आपका optimum, ls upon gs, optimum, optimum is equal to होता है, 1.22, 1.5 times of ls upon gs, ls upon gs, minimum, यह condition आपको always gate के exam में given होगी, यह condition always आपको gate के exam में given होगी, इसका आपको gate के exam में given होगी, यह condition आपको gate के exam में given होगी ग्रेट उलकुल absolutely correct यह condition आपको always क्या होगी gate के exam में given होगी तो यह था concept ठीक है to calculation of the आपके पास जैसे आपने minimum निकाल लिया आप optimum निकाल लेंगे optimum आप उस वाली operating लाइन में रख देंगे कितना actual में आपका x जा रहा होगा यह आपको पता चल जा जाएगा actual में आपको पता चल जाएंगा यह आपको पता चल जाएगा it actual में कितना जा रहा है यह कुस्शन graph से भी कर सकते हैं exagger Steve कुछ में रिवी अकी में 2019 में आया हुआ है वहुत प्यारा सवाल है उसको बार plein आप करो कि बार बार आप करो था लोग पहले क्या निकाल लेते हैं यह मिलमम निकाल लेते है इस composition के साथ minimum के लिए हम लोग काउं सा composition यह equilibrium X1 यह निकालने के लिए आप X1 यूज करेंगे तो X1 किसके साथ equilibrium में होगा Y is equal to MX के साथ ठीक है आपको Y1 पता होगा राइट आपको Y1 पता होगा यह आप X1 निकाल लेंगे जैसे आप X1 पुट कर देते हो operating line में तो वहां से जो आपका मिलता है वो L minimum मिल जाता है क्या मिल जाता है L minimum मिल जाता है फिर L minimum में आप इसना times multiply कर देते हो आपको L optimum मिल जाता है क्या मिल जाता है L optimum मिल जाता है फिर L optimum को फिर अगेन आप वहां पे जाके यूज करते हो फिर आपको यह जो g x1 optimum है वो आपको मिल जाता है यह दो तरीके से सवाल होता है एक graph से भी कर सकते हो बैसे भी कर सकते हो सारे लोग चाते हो क्या करवाएं बताओ question करवाएं 2019 में पूछा गया है ठीक है यहां से भी कर सकते हो graph से भी कर सकते हो गिराप से करोगे और मज़ा आएगा गिराप से करोगे और मज़ा आता है वह वाला कुछ ना सारे लोग रेडियो तो यह बताओ इनके साफ लोग चाहते हो तो फिर बताओ दो comment box में और comment box में एकदम से यार कुछ हो जाना चाहिए एकदम से motivator रहो तो आग साग लगाओ यार कुछ comment में motivator रहो करवा दो यस देखो तेजस इदम से जोस के साथ वैठा हुआ है पानी यानी पीके वैठो इकदम से दोनों तरीके से करवाएंगे must concept हो जाएगा आपका ठीक है चलो जी मावला बना दिया कर एकदम से जोस आ जाता है यार comment box में थोड़ा जब कभी ठीक है इदर से तुमको energy कम नहीं दिख रही होगी इदर से energy के तमसे तगड़ी वाली है मास्ट ट्रांसपर चल रहा है वेखोवी यह ठीक है इनर्जी रहेगी तगड़ी वाली गेट 2019 में आया है है 2019 पेपर कोश्चन पेपर खुल जाओ केमिकल इंजीनिंग के दर है वाई केमिकल इंजीनिंग किलिक यह यह यहां पर बता रहा है किलिक करने के लिए डाउनलोड दा पीडियो अभे यह तो इस पे जाओ यह दे हुआ है उमसे चमकीला सा यह लो बन से खुल गया है कि अभी रुप जाओ मैं क्रॉप करके अपने बोर्ड पर लेकर जाता हूं कि बहुत अच्छा पेपर है दोजार नीस दोजार पंद्रा मज़िदार पेपर है यह अभी देखना मैं ग्राफिकली वाली सवाल कराएंगी तुम तुम फ्लैट हो जाओगे यह उपर कर दो इसको और प्यारे प्यारे सवाल आये हैं कि यह रहा मामला है इस दर लेकर आओ छोटा करों इसको आगा एक मिनट का टाइम बोंठी गया है एक मिनट का भी टाइम नहीं लगेगा, बस हो गया, चालो, अब देखो दिख रहा होगा, रुक जाओ एक मिनट, और सर आपिस में बैट के लेक्चर ले रहे हैं, ऐसा क्या? लो, अब दिख रहा होगा है, चलो, डू देस, मस तरीके से सारे लोग करेंगे कोशन, क्या बात है? करोड़ी? कोशन आपके पास है, इस पर फोकस करो, अभी तुम बावना सब जॉब तुम यह सब पूछ लो भी तुम कमेंड बॉक्स में, कोशन पर फोकस करो, तुम यह सुखन है करो, अब पर फोकस करो, अब पर करोड़ी तुम सर एबजाप्शन रिधा इंडो थर्मिक और इकजो थर्मिक रिधा इंडो थर्मिक नॉट इकजो थर्मिक आगया गया आदे अच्छे तो आंसर याद करे वाइट है करो इसको करो आपने तीन मेथड से करवाया ही थी यस देखो बुल्कुल सबसे पहले आपके जो दिमाग में कीडा चलेगा वो यह चलेगा कि सर हम पहले क्या निकालने या लस मिनमम निकालने कि इसका मतलब तुम पहले यह ल मिनमम कैसे निकालेंगे तो फिर आम अप्टिमम निकालेंगे अब इस ऑप्टिमम पर आपको मोल रेशियो निकालना है तो मोल रेशियो आपको एक्स बन निकालना है आपको कौन सा एक्स बन निकालना है आपको एक्स बन आपको निकालना है एक्चुल में जो एक्स बन जा रहा होगा ठीक है तो यह बताओ सार लोग यह आप निकाल सकते है क्या आपके पास देखो मैं कॉलम मना देता हूँ सर लोग बहुत ध्यान से समझ लेना बात को बहुत अच्छे से समझ लेना ये question बहुत कुछ आपको सिखा के जाएगा और जितनी बार करो उतनी बार आपको बहुत कुछ सीखने को इसमें मिलेगा ठीक है तो question में देखो question में always जर्नली क्या given होगा कि आपका जो gas side होगा the mole ratio, mole ratio में given है तुमको कुछ करनी नहीं है, mole ratio of the inlet gas, मतलब जो यहां से capital Y1 जा रहा है, capital Y1 कितना जा रहा है 0.02 ठीक है और निकल कितना रहा है question में मैंने बोला न 95% 95% क्या कर लिया गया remove कर लिया गया है, तो बचा कितना 5% तो इसका 5% कितना होता है इसका 5% यहां से निकल रहा होगा, तो Y2 कितना निकल रहा होगा इसका 5% तो इसका 5% कितना हो जाएगा, 0.001 0.001 इसका 5% निकल रहा होगा, 95% उदर चला गया ठीक है अब कुशन में क्या बोला गया है दा प्योर सॉल्वेंट भी है देखो मैंने बोला ना गेट के कुशन में 99% केस में क्या होगा प्योर सॉल्वेंट गिविन होगा तो प्योर सॉल्वेंट गिविन है इसका मतलब एक्स टू क्या है गिवन जीरो एक्स सारे लोक ज़रा पताएंगे यह जीवन गिविन है या जीएस गिविन है जो 50 है 50 है यह आपका जीवन या जीएस है प्लीज टेल मी the value of 50 is your GS और G1 carrier का मतलब solute 3 मतलब A का गिविन है तो सीधे सीधे सारा कुछ आपको बिलुकुल हलुआ बनाके सवाल दे दिया है बस आपसे वो चाहता था कि आप concept जानते हैं की नहीं GS is equal to हो गया 50 GS is equal to हो गया 50 equilibrium relation given है Y is equal to capital 2X सबकुछ equilibrium relation भी आपका mole ratio में given है in case यह आपका small y में given हो जाएगा न तो कभी सवाल भी नहीं solve कर पाऊगे थीक है तो यह अमेसा mole ratio में ही given होगा अजर वाई dilute mole देगा system में अब आपको चाहिए क्या यह आपको X1 चाहिए मैंने बोला ना always calculation किस कीप करनी पड़ेगी X1 की calculation करनी पड़ेगी तो X1 आपको चाहिए यही तो unknown है और तो सारे known होते हैं कोशन में भी देखो सारे इसी वज़े से given है ठीक है जी अब आपको X1 चाहिए तो मैं X1 निकाल सकता हूँ क्या बताओ सारे लोग ज़रा बता दो यह मैं X1 कैसे निकाल सकता हूँ equilibrium relation है Y is equal to 2X एक लाइन में निकल किया जाएगा मैं bottom में equilibrium relation लगा दूँ तो यहां से Y1 is equal to 2X1 लिख दूँगा तो Y1 कितना आ जाएगा 0.02 divided by 2 is equal to X1 तो X1 की value कितनी आ गई? X1 की value कितनी आ गई? 0.01 0.01 This is the your answer एक लाइन में हो गया है न? तो भाईया Y1 is equal to 2X1 ऐसे बॉटम में तो लगा ही सकते हैं न? बॉटम में बलकुल सर लगा सकते हैं बॉटम में लगा सकते हैं तो हमने Y1 is equal to 2X1 कर दिया और 2 का क्या कर दिया? डिवाइड कर दिया हमने 0.01 आप लोग answer बता रहे हो 0.005 बोलो अरे बोलोगे भाईया answer कितना आ रहा है? 0.01 यही चीज़ समझ नहीं है, यही चीज़ समझ नहीं है, question में आप से यह वाला एक्सवन नहीं पूछा है यह जो तुमने भाईया एक्सवन निकाल दिया है, the mole ratio of A in the exit liquid stream y is equal to 2x1 कैसे हुआ, क्यों नहीं हुआ, ऐसे हुआ, देखो y is equal to 2x1, given a bottom में यह relation नहीं लगा सकता हूँ क्या, देखो तेज़ सा, ऐसे हुआ देखो, ऐसे हुआ, इनकेस ऐसे नहीं कर पा रहे हुआ, तो ऐसे हो गया, देखो कैसे हो गया यह x1 और यह y1 नहीं तो था अपना, तो मैं यह equilibrium relation पता है, तो इस वाले equilibrium relation यह state line है actually, यह क्या state line है, ठीक है, y is equal to 2x, तो y is equal to 2x है, तो यह वाला जो point है इस वाले line से जा रहा है पास, तो इसको satisfy भी तो करेगा, तो इसको satisfy भी तो करेगा, लेकिन अब बात यह है, कि जो आपने यह x1 आपने निकाल लिया है, यह x1 maximum x1 है, यह आपका maximum separation इतना हो सकता है समझे, 0.0 बनका, यह क्या है, maximum value है, ठीक है, यह क्या है, yes, यह क्या है, y is equal to x1 है, यह आपका maximum separation है, लेकिन question में यह नहीं पूछा गया है, ठीक है, यह क्या है, यह आपसे पूछा नहीं गया है, यह तो आपको मैं समझाना चाह रहा था, आदे बच्चे यह निकाल देंगे, आदे बच्चे यह निकाल देंगे, कहेंगे, इसमें सर गलती क्या है, इसमें गलती यह है, क्योंकि जो यह x1 है, this is the maximum separation, तो फिर वो two times क परवाता क्यों, उसने बोलाए कि आपको वहाला x निकालना है, जब two times हो जाए, ठीक है, इसका two times हो जाए, ओके, तो वहाला निकालना है आपको, तो यह वाला x1 नहीं पूछा, यह आपका क्या आगया, x1 yes, यह आपका maximum आपका आगया, maximum value आगयी है, ठीक है, यह maximum value of x1 है, तो यह आपसे सवाल में नहीं पूछा गया है, बस मैं इसी बात पर focus कर रहा था कि आप ऐसी गलती ना करें exam में, आप ऐसी गलती ना करें exam में, अब आपको इस x1 की help से आप ls minimum निकाल सकते हैं, इस x1 की help से क्या निकाल सकते हैं, ls minimum, तो अब मैं यहाँ पर material balance लगा देत लगा, ls into capital x1 minus capital x2, तो आपके पास gs क्या given है, क्या देखो, gs given है, 50 yes, 50 given था, gs आपके पास given था 50, यह था 50, capital y1 था 0.02, और capital y2 कितना था 0.001, ठीक है, इतना था, आपके पास ls minimum आ जाएगा, ls minimum आ जाएगा, क्योंकि आप x1 काउन सा यूज कर रहे हो, equilibrium बाला 1, यह आपका minimum कितना आ रहा है, सारा लोग जड़ा बता दो, यह जो ls है, ls है, यह minimum value कितनी आ रही है, जल्ली से सारा लोग बता देंगे, yes, 95, यह जो value आ रही है, यह आ रही है, 95, ठीक है, unit लिख लेना आप लोग, 95, अब यह minimum है, question में बोला गया है कि optimum value क्या होगी, Device vidéo में बोला गया है कि optimum value, l optimum, l optimum आपको निकालना है, l optimum कितना होगा, यह optimum कितना होगा, l optimum कितना होगा, l optimum is equal to 2 times of l minimum, ठीक है, तो इसका 2 गुशा कर दो, दो गुना कर दोगे तो 9 दूनी 18, 190, 190 आ जाएगा, इस पर आपको operate करना है, इस पर operate करना है, अब आपको x निकालना है, अब आपको x निकालना है, 190 पर, now again, again आप put कर दोगे, ठीक है, material valence, again material valence लगाना है, ठीक है, तो क्या आ जाएगा, again material valence, gs into capital y1 minus capital y2 is equal to ls into capital x2 minus capital x1, capital x1 minus capital x2, ठीक है, gs अपना 50 का 80 ही रहा, ये था 0.02 minus 0.001, ls आपका आगया 190 है, और ये आपसे x1 आपसे पूचा है, ये 0 है, यहाँ से आपका x1 की value 0.005 आ रही हूँ, this is the your answer, तो this is the way to solve, इस तरीके से इसको handle करना है और solve करना है, समझ में आ गया yes or no, इस तरीके से इसको solve करना है ये ये gate 19 का question है, जल्ली से कर लो, तो ये था concept कि हमको पहले क्या करना पड़ता है, optimum निकालना पड़ता है, l minimum से, और l minimum कैसे निकालेंगे, equilibrium relation से, l minimum कैसे निकालेंगे, equilibrium relation से, अब तुमको देखो, अभी तो चलो ठीक है, अब तुमको थोड़ा बनाते हैं smart, ये पहले यहां तक पहुच जाओ, ये सारे लोग done बोलो, फिर इसका करवाते हैं बहतरीन method, जो कि आपने यहां पर नहीं किया होगा, मैंने plus वाली बच्चों क अब चलो, एब्रीवन आर रेडी, एक smart एप्रोच आपको बताऊंगा इस question करने की, मुस्कुराते हुए जाओगे गर पे, एब्रीवन आर रेडी, ये बताओ, एब्रीवन आर रेडी, सारा लोग तयार हैं बैतरीन तरीके से, ये तो चलो ठीक है सर, ये तो हमने जो method लगा लिया, ये हमने लगा दिया, जो rank 500 रिल्ले कराएंगे, ठीक है, हम अब लगाना चाहते हैं बढ़िया सी एप्रोच, smart एप्रोच, ये सर, बस बोर्ड और नहीं साथ दे रहे हैं, बोर्ड और साथ देने लगे समझे लोग काम हो जाएगा, आपका, चलो, आ गया प्रोग, साथ दे दिया, ये देखो, मेनत करोगे साथ हर कोई देगा, आपका, इकलिब्रियम करब पे बहुत ये थर्मो डाइनामिक्स है, इतनी आसानी से एकलिब्रियम कानी नहीं आएगी समझे, ठीक है, इसके लिए मेरे जो कन्वेंशनल लेक्चर हैं उनको फॉलो करो, ठीक है, उनको अच्छी तरीके से दो टाइम दे कर दो, उसको पढ़ो, ठीक है, हर जगे मैंने बताया हैं कि एकलिब्रियम करब कैसे बनते हैं, एकलिब्रियम करब पे इटसेल्प ती लेक्चर लगते हैं मेरे को, तब मैं एकलिब्रियम करब ड्रॉ कर पाता हूं, डर लगता है, एकलिब्रियम करब लोग ऐसे तुरंत आये हैं, और ये बहुत मज़ा आने वाला है आपको देखना मैं थोड़ा एक मिनट AC AC चला लेता हूं cool कर लेता हूं system क्योंकि अभी हो जाएगा eat ठीक है कर लेता हूं system को थोड़ा cool सुनना मेरी बात बहुत ध्यान से graphical method है यह method 2 बहुत ध्यान से बात को सुनना यह method 2 equilibrium curve आपका कुछ इस तरीके से गया था equilibrium curve आपका इस तरीके से गया था ठीक है बहुत बड़े हमारे पास यह क्या है operating line है ठीक है और यह हमारे पास क्या है y है और यह भी हमारे पास कुछ ना कुछ तो है ठीक है जी यह हमारा क्या था इसकी वैलू कितनी थी 0.02 इसकी जो वैलू थी वो कितनी थी 95% निकलने के वाद 0.001 0.001 इसका मतलब जो अपरेटिंग लाइन बनेगी वो कैसी बनेगी एक मिनट अपरेटिंग लाइन ऐसी नहीं बनेगी अपरेटिंग लाइन बनेगी यहां से स्टार्ट हो जाएगी एक मिनट मतलब एक्सटू की वैलू 0 है ना गुरू एक्सटू की वैलू 0 है तो डंडे को यहां से स्टार्ट करोगे इस एक्सस से यहां से स्टार्ट करोगे है ना कुछ इस तरीके से जाएगा, क्योंकि x2 की value क्या है, 0, pure solvent है, ठीक है, क्या है, pure solvent है, बहुत ध्यान से बात समझना, यहाँ पे x2 क्या है, आपका 0, और यहाँ पे कुछ ना कुछ आपका y2 जरूर है, वो भी बलुकुल कमी है, 0.001, ठीक है, और यह अपना थोड़ा बहुत ह 0, 2, ठीक है जी, चलो सर, बहुत बढ़े है, बात को सारे लोग बहुत अच्छी तरीके समझ लेंगे, यह कुछ मामला ऐसा है, और एक लाइन में पास करवाऊंगा, कहां से equilibrium से, यहीं से start होगी, एक लाइन जा रही है, equilibrium relationship से, सारे लोग जरा मेरे को यह बताओ, इन दोनों लाइन के लिए, जो slope होगा, वो क्या होगा, ls upon gs, ls upon gs, बहुत ध्यान से सुनना मेरी बात, बहुत ध्यान से, इसका slope कितना होगा, ls upon gs, इसका भी slope होगा, ls upon gs, भैया, gs तो constant है, चाहे तुम कहीं से भी बात कराओ, क्योंकि gs तो क्या है, 50 है, वो तो fix है, क्योंकि तो question में बोला गया है, question में क्या बोला गया है, कि जो slope है, किसका ls upon gs का, वो कितने time से, मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, according to question, जो slope है, ls upon gs, is equal to, चलो मैं ऐसे लिखता हूँ, question में क्या given है, जो question में given data है, बहुत ध्यान से बात सुनना, question में given data है, question में given है, कि जो ls optimum है, optimum है, वो is equal to 2 है, 2 times of l minimum, यह given है, yes or no, सर लोग बहुत ध्यान से बात को समझना, यह हो गया, मैं क्या करूँ, दोनों side gs यहां से भी divide कर दूँ, और g gs यहां पर भी divide कर दूँ, कोई समस्या, कोई समस्या आई नहीं सर, कोई समस्या, कोई समस्या नहीं, बस इसको use करके आपका answer आ जाएगा, इसी को use करके आपको answer निकालना है, यह क्या है, ls upon gs minimum, ls upon gs यह क्या है minimum, ठीक है जी, यह optimum वाला का slope कितना होगा, जरा कोई मेरे तो बताएगा क्या, इसका slope कितना होगा, इसका slope यही तो होगा, इस वाली line का मैं slope निकालूँगा, इस वाली line का slope निकालना हो, ध्यान देना सर लो, इस वाली line का in case मैं slope निकालूँगा, तो इस वाली line का slope कितना होगा, यही तो optimum है, optimum तो यही है, इस वाली line का slope कितना माइनस का x2, यही तो होने वाला है, slope, y1 माइनस का y2, upon x1 माइनस का x2, सर लोग इस बात से agree कर रहे हैं थिया, इस वाली line का slope कितना होगा, y में कितना change है और x में कितना change है, यही तो होगा slope, y में कितना change आया, और x में कितना change है, x में इतना change है, y में इतना change है, तो इसका जो मैं slope लिखूंगा this one minus this one 0.02 minus का 0.001 और divided by x1 minus का 0 x1 minus का 0 yes or no तर लोग जरा बताओ agree कर रहे हो इस बात से in case मैं इस optimum वाली line का slope लिखूंगा तो 0.02 minus का this one upon x1 minus 0 yes or no बोलिए ये slope किसका आगया इस line का मैं इस वाली line के साथ slope equate करना चाहता हूँ तो मैं चाहता हूँ कि इसको मैं किस तरीके से लिखूं listen very carefully is equal to मैं नीचे लिखता हूँ is equal to is equal to two times of two times of of this line ये क्या है minimum minimum का मतलब इसका slope इसका बज़ा slope कितना होगा इस वाली line का slope इस वाली line का slope कितना होगा ज़रा बताऊ इस वाली line का slope कितना होगा कितना y में कितना change है this one minus this one y में कितना change है this one minus this one तो two times of 0.02 minus का 0.001 upon x में कितना change है x में वहिया कितना change है इतना x में change है तो तुम्हें ये वाला point निकालना पड़ेगा यह वाला point तो तुम तुरंट निकाल लोगे equilibrium relation से, अभी यह आपने निकाला था y1 is equal to 2x1, तो x1 तो तुमको तुरंट मिल जाएगा, क्योंकि y1 की value 0.02 है, 2 times of x1 तो x1 की value तो तुमको 0.01 पता ही है, put कर देंगे x1 minus का 0 तो 0.01 minus का 0, बस यहां से तुमारा, यही तो x1 चाहिए था आपको optimum बाला, यही तो x1 चाहिए था optimum बाला, यही तो x1 रखा हुआ है यह portion इस portion से cancel out, यह portion इस portion से cancel out, सीधे सीधे कितना आने वाला है, द्यान देना सर लो सीधे सीधे कितना आने वाला है, देखो वो लुकुल मुस्कुराते हुए, एक जटके में आंसर है हुए, यह आ जाएगा 1 upon x1 is equal to 2 times of 2 times of, यह इससे इससे तो cancel out हो गया, 1 upon 0.01, यह तो x1 की value कितनी आ जाएगी, 0.01 divided by 2, आंसर निकालो 0.005, कैसा लगा, यह मजाक, बोलो, एक जटके में आया आंसर यह उता, क्यों कुछ किया आप ने, कुछ भी नहीं किया है, सिर्फ आपने ये वाली लाइनी तो लिखी है ये वाली सिर्फ आपने क्या लिखी है लाइनी तो लिखी है ये वाली लाइन लिखी है cancel out करके रख दिया है एक लिए जटके में answer समझे ये solution अभी market में कही अबलेवल नहीं है ये दिखाना इखाना मत इसी वज़े से मैं प्लस में ज्यादा तर ये सब चीज़ें बताता रहता हूँ ये यूटूब पर बताता हूँ फिर कहीं copy paste हो जाएगा यार ये वैसे method बताता रहता हूँ तुमको ये सब चीज़ें इस बताने का नहीं है किसी को चुपचाप लिख लेना और कहीं में बताना भी मत ही है ये सब चीज़ें आपको अलग करेंगी समझें उसमें दुनिया बरिका material balance लगाओ बो लगाओ ये लगाओ कुछ भी नहीं material balance लगाना है material, material, material balance है सबसे परे ठीक है, सबसे परे हो तुम आदमी अराम से मुस्कुराते हुए answer आएगा, सिर्फ आपको ये वाली line लिखनी है मेरे बाई जटके में एक answer आएगा, अगली line में ये answer आनंद की प्राप्ती एकदम सांजर आए ये चीज है चुपचाप लिख ले न, ठीक है आएसे concept के पैसे लगते हैं आपको मैं बता रहा हूँ तो, ठीक है अगली अधरवाइस तुम क्या करोगे, material balance लगाओगे, minimum निकालोगे, minimum को फिर 1, 190 निकालोगे, multiply करोगे जाके two times, कुछ नहीं करना, साब कुछ रखा है याँ पे, cut पिटा के एक जटके म, बस तुम्हें ये करना है, ये solve करना है, यार ये कोई calculation में है calculation है गया, 0.01 divided by 2, ये कोई calculation है गया, इसको तुम hand calculation calculator चलनानी की नीडी नहीं पड़ेगी तुम्हें, इसको तुम्हें हाँ से calculate कर पाओगे, ये था, एक मिनट का time है, बस, अब ये तुम कब कर पाओगे, ये चीज कर कप पाओगे, तब तुम बहुत काम कर लोगे अपनी चीजों पर, अब ये चीज तुम्हें एकदम से नहीं आएगी ना, अब जिसने profession ने जो design किया है, उसने भी ये वाला method नहीं लगाया है, जो ये वाला method मैने आपको करवाया है, उसने भी ये वाला method नहीं करवाया है, उसने जो सवाल जो आपको दिया है, उसने जो try किया ह होगा उसने वही आले में थोड़ से किया है क्योंगि हर बुक में वह इतिया है कहीं पर अब तब निकालोगे तब तुम चीजिए अपनी चीजिएंपर काम बहुत जाना करोगे तो तुम दूसरी, डाइरेक्षन में सोचने लग हो गए यह चीज तुम्हें कहीं पर दुनिया में अबलेवल मिलेगी नहीं मिल जाए तो तुम उनसे कहना यह चीज कहीं पर ही नहीं अब यह जब तुम अपनी चीज़ों पर काम करो लोगे तो फिर तुम क्या करो लोगे बैरियेसन करना साइकल तो बहां छोड़ के तुम साइकल कब चला पार हो तब तुम उस चीज के पहले मास्टर बन गए थे पकड़ने वाले के है मैं आब महलोब तुमने कभी देखा होगा कि दुम जा रहे हैं गर पर हाथ चोड़ दिए तुमने वो तुम तब हाथ चोड़ पार हो भी य यह चीज है गुरू तो आपको अपनी चीजों का मास्टर होना है बस तो यह था आज का सेशन एक पार्ट और लगेगा ठीक है एंट्यू वाला पार्ट खतम कर देंगे बस फिर आपका अब्जॉप्शन भी खतम हो जाएगा तो यह चीज है तो आपको देखो अब यह नहीं है कि बहुत सारी चीज़ें आपको करनी है यह सवाल करो दिन मना देंगे आपके ठीक है सवाल करनी कि आपको नीडी नहीं है पांच सवाल करो क्वालिटी के दस तरीके से करो पांच तरीके से करो तीन तरीके से करो दो तरीके से करो पिर देखो तुम game changing आदमी बन जाओगे इनकेस तुम हमेशा ये समझो इनकेस rank ज्यादा question करने से आ जाए तो इनकेस रेंक ज्यादा question करने से rank नहीं आती है अच्छे question को ज्यादा तरीके से करो rank उससे आएगे ठीक है, एक question को दो-तिन तरीके से करो इसका मतलब अब आप बहुत डीप में जाके जा रहे हो इनके कोई भी चीज variation करके आएगी तो तुम उसको crack कर जाओगे ज्यादा question करने का मतलब नहीं है gate में यह बास समझो सारे लोग हम लोग क्या साथ सोचते हैं कि अब एक दिन में यतने question कर डालें यह कर डालें बो कर जाने नो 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 यही तो concept आपको rank लानी का समझना है rank लानी का सीधा सीधा fund आए कि चीजों को compact रखो सई रखो सठीक रखो पढ़ो कम ठीक है concept clear जादा होना चाहिए इनके सवाल उस जों से आएगा तो फिर बनेगा ओके confusion नहीं होना चाहिए बता चला बर्नॉली लगा रहे होगी नहीं पता है कि कहां पर लगा नहीं है काईसे लगा नहीं है यह आपको ब्लूगल concrete होना चाहिए कि इस point इस point को पगड़ना है ऐसे बर्नॉली लगा नहीं है यहाँ पर friction लगेगा यहाँ पर pressure drop होगा और इस तरीके से pump की efficiency निकलेगी खतम बात ठीक है तो आपको अपने concept अच्छे करने है हर subject में सिर्फ और से तो आपने देखे lecture आप लोग enjoy कर रहे हो सारी चाहिए को प्रॉपर तरीके से ठीक है और regular रहना है जिस तरीके से आप लोग बिटा stand दिखा रहे हो इसी तरीके से आप लोगों को regulatory maintain करनी है और प्रॉपर तरीके से आपको सारी चाहिए मिलने वाली है आप लोग feel भी कर पा रहे होगे राइट बिटा कुछ important information है वो मैं आप लोगों को दे देता हूँ एक मिनट के अंदर एक बात क्या है कि जो भी student an academy का crash course बिटा follow करना चाहते है तो an academy पे आप लोगों को लगता है कि सारी educators का मेरे को crash course जल्दी से complete करना है तो an academy आप लोगों को 5999 में एक course आप लोगों को provide कर रहा है 3 plus 1 months का यानि कि 3 महिने का यह course है जहां पर 1 महिने का आपको extension भी मिल रहा है यानि कि overall मैं बात करूँगा तो 4 महिने का course आपको 59999 में आप लोगों को मिल जाएगा तो जिन भी student को short time के लिए join करना है वो लोग join कर सकते हैं इसको discount लेने के लिए तो discount code होगा आपका MR100 इस referral code को आप यूच करके आप लोग join कर सकते हैं जिस student का target लंबा है target बड़ा है उनको लगता है कि मेरे को सब 2026 attempt करना है तो 26 के लिए बिटा हम लोगों का सिकर वैच लॉच हो चुका है 26 के लिए हम लोगों का सिकर वैच लॉच हो चुका है तो जिस भी student को join करना है उसके लिए बिटा भी 15 मन्त का offer आपके पास available है 14999 में ठीक है discount code रहेगा MR100 ठीक है दिसदा discount code आप 14999 में बिटा आप लोग course join कर सकते हैं 15 मैने का जिस भी student को 26 का target है जो बच्चे 26 में start करना चाहते हैं वो लोग बिटा सिकर वैच को start करेंगे और यहां से proper तरीके से सारी चीज़े करने बाले हैं इसके साथ साथ आपको क्या काम करना है जैसे ही आप लोग किसी भी course में enroll करना चाहते हो तो एक guidance की आपके लिए need होती है तो एक guidance के साथ आप लोगों को continue करना है तो आपको काम क्या करना है आप लोग जोईन कर लेना मेरे से एक बार बात कर लेना अपनी strategy पूछ लेना, अपना plan पूछ लेना कि कौन से subject के साथ मेरे को start करना है मैं college going student हूँ, मैं job के साथ हूँ, मैं am tech कर रहा हूँ तो आपका हर student का plan अलग अलग होगा, तो उसके according हम लोग plan पर बात कर लेंगे उसके according आप लोगों को बिटा सारी चीज़े मिलने वाली है जैसे ही आप लोग referral code उच करेंगे MR100, सारे features आप लोगों के लिए active हो जाएंगे one to one guidance, why me आप लोगों को provide होगा, जहां पे top scoring quality जो subject होते हैं मैं आप लोगों को 2026 के लिए पढ़ाने वाला हूँ, MTU, HTU, IPC, Thermo Engineering, Mathematics चीज़े कवर होगी आप लोगों की आप लोगों को एक exclusive dedicated group मिल जाएगा, PYQs और assignment मिल जाएंगे और भी सारी चीज़ें आप लोगों को यहां पे PSU में कैसे जाएंगे, उसके लिए interview series, MTU करने जाएंगे उसके लिए आप लोगों को counseling sessions, मेरो थुरू सारी चीज़ें आपको मिलेंगी बस आपको अपने end से क्या काम करना होगा, during the joining the plus और iconic course, बिटा इस referral code के साथ आप लोगों को आना है मेरे से एक बार बात कर लेंगे, यहां पे आपको maximum discount मिल जाएगा, और भी सारी चीज़ें आप लोगों के लिए active हो जाएंगे चलो भी, thank you so much, bye bye, take care, thank you all of you